हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का IYS प्लेटफॉर्म के यूट्यूब चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं अपनी डेली करंट अफेयर की क्लास, जिसमें हम कवर करेंगे पीआईबी न्यूज़ को। Famous newspaper like dainikjagran and Hindu में जो भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है उसको हम डिस्कस करेंगे। NewsonAir आकाशवाणी पर जो भी न्यूज़ चर्चा में उसको डिस्कस करेंगे। National international days and organisations जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, रेलेवेंट हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो आज के करंट अफेयर की क्लास स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और करंट अफेयर की वीडियो डेली बेसिस पे देखिए, क्योंकि अगर आप करंट अफेयर की वीडियो डेली बेसिस पर देखेंगे तो आपको करंट का बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ेगा और मैं विश्वास दिलाता हूँ आपका करंट अफेयर बहुत अच्छा हो जाएगा। बिकॉज आप अगर पेपर से जस्ट कुछ टाइम पहले पढ़ते हैं तो करंट अफेयर में सभी को प्रॉब्लम आती है, बट अगर आप डेली बेसिस पे करेंगे, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती है, मैंने अब टाइम बहुत रिड्यूस कर दिया है, तो अगर आप डेली बेसिस पे देखेंगे आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, आपको चीज़ें याद भी रहेंगी और आपको इंटरेस्ट भी आएगा करंट अफेयर पढ़ने में। ओके, तो आज का पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2022 का विषय क्या है? आपके ऑप्शंस हैं वन और सतत उत्पाद और बचत, वन पुनर्स्थापन, वन और जैव विविधता, ये जैव विविधता है, ओके, और वन और शिक्षा। तो इसका राइट आंसर है, आप लोग सोच लीजिए, इसका राइट आंसर है वन और सतत उत्पाद और खपत। ओके, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस जो 21 मार्च को मनाया जाता है, 28 नवंबर 2012 को संयुक्त राष्ट्र महासभा के संकल्प द्वारा इस दिवस की स्थापना की गई थी। इस दिवस का उद्देश्य सभी प्रकार के वनों और पेड़ों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार लगभग 1.6 बिलियन लोग भोजन, आश्रय, ऊर्जा, दवाओं और आय के लिए सीधे वनों पर निर्भर हैं। और 2022 की जो थीम है वन और सतत उत्पाद और खपत है, जैसे कि हम अभी क्वेश्चन में देख चुके हैं। तो प्लीज़ थीम मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि थीम आप लोग जरूर याद रखिए। किसी भी अगर आप डे को याद कर रहे हैं तो उसकी थीम मस्ट है, आप थीम याद रखिए, बिकॉज आज के ट्रेंड्स को अगर आप फॉलो करेंगे पेपर में तो उसमें थीम ही पूछी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं। विश्व कविता दि-, कविता दिवस <coughs> सॉरी, विश्व कविता दिवस हर साल 21 मार्च को मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत पहली बार यूनेस्को ने किस वर्ष में पेरिस में अपने 30वें आम सम्मेलन में की थी? आपके ऑप्शंस हैं 1998, 1999, 2000 एंड 2001 और इसका राइट आंसर है 1998। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं इसको। विश्व कविता दिवस जो कि 21 मार्च को मनाया गया, आप देख सकते हो विश्व कविता दिवस प्रत्येक वर्ष 21 मार्च को मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत पहली बार यूनेस्को ने वर्ष 1999 में पेरिस में अपने तीसवें आम सम्मेलन में की थी, तो यही पूछा गया था। इसका उद्देश्य काव्यात्मक अभिव्यक्ति के माध्यम से भाषाई विविधता का समर्थन करना और लुप्तप्राय भाषाओं को सुनने के अवसर को बढ़ाना है। ओके, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस 20, 21, 22 या 23 और इसका राइट आंसर हो जाएगा 21। ओके, नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 21 मार्च को मनाया गया है और संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 26 अक्टूबर 1966 को एक प्रस्ताव अपनाया और प्रतिवर्ष 21 मार्च को इस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की। ठीक है, 1966 में। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कब से मनाया जाता है, कब घोषणा की गई थी। 1960 में उस दिन दक्षिण अफ्रीका के शार्पविले में रंगभेद पास कानूनों के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन में पुलिस ने गोलियां चलाई थी और इस वजह से 69 लोगों की मौत हो गई थी। ठीक है, तो इसलिए ये मनाया जाता है। 2022 की थीम वॉइसेस और एक्शन अगेंस्ट रेसिज्म, ये इंपॉर्टेंट है, थीम आप याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व कठपुतली दिवस 2022 की थीम क्या है? आपके ऑप्शन हैं the sea, the sun, the planet, the museum और इसका राइट आंसर हो जाएगा द सी. ओके, चलिए थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं इसको। विश्व कठपुतली दिवस जो कि इक्कीस मार्च को मनाया गया है, विश्व कठपुतली दिवस ये इक्कीस मार्च को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य कठपुतलियों को बढ़ावा देना और दुनिया भर में कठपुतली चलाने वालों का सम्मान करना है। आपको पता होगा कि कठपुतली के काफ़ी शो होते हैं। आप, आप ये मत सोचिए कि इंडिया में सिर्फ पवेट जो है वो पवेट आर्ट इंडिया में ही प्रसिद्ध नहीं है, बल्कि पूरे विश्व में पवेट आर्ट बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। जो पुतलियों से आपने देखा होगा खेलिए, आप देख सकते हो रस्सी उंगलियों में बांध के वहाँ पे उनसे आप बहुत सारी एक्टिविटीज़ करते हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इंडिया में ही प्रसिद्ध है, ये पूरे विदेश में मनाया जाता है। तो यह दिवस पहली बार 2003 में मनाया गया था, जब यूनियन इंटरनेशनल डे लॉ मैरिएंट ने इसकी स्थापना की थी। ओके, कठपुतली 3000 ईसा पूर्व की एक पुरानी थिएटर तकनीक है और 2022 की जो थीम है वो द सी है। ओके, तो ये आप याद रखिए थीम भी, और कब से मनाया जाता है ये भी आप याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संगीत नाटक अकादमी नई दिल्ली मार्च 2022 में पुतुल उत्सव एक कठपुतली उत्सव का आयोजन कर रही है। ओके, आपको पता है कि कठपुतली दिवस मनाया जा रहा है, तो इसने एक पुतुल उत्सव की शुरुआत करी कठपुतली दिवस को मनाने के लिए। अब यह कितने शहरों में मनाया जाएगा, उत्सव मनाया कितने शहरों में जाएगा? आपके ऑप्शंस हैं पाँच, चार, पाँच, छः या फिर सात, और इसका राइट, राइट आंसर है पाँच। ये पाँच स्टेट्स शहरों में मनाया जा रहा है। संगीत नाटक नाटक अकादमी पुतुल उत्सव का आयोजन कर रही है। संस्कृति मंत्रालय के तहत आपको पता होगा कि संगीत नाटक अकादमी कब किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है, तो संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय संगीत नाटक अकादमी न्यू दिल्ली में 21 मार्च 2022 को पुतुल उत्सव एक कठपुतली उत्सव का आयोजन कर रहा है। उत्सव का विषय आज़ादी के रंग पुतुल के संग है, ये याद रखिए आप विषय इसका। इस आयोजन में कठपुतली के माध्यम से भारत के स्वतंत्रता संग्राम के किस्से सुनाए जाएंगे। ये पांच शहरों वाराणसी, हैदराबाद, अंगुल, न्यू दिल्ली और अगरतला में मनाया जाएगा। तो प्लीज़ आप नंबर ऑफ सिटीज़ याद रखिए कितनी सिटीज़ में मनाया जा रहा है, नंबर थीम्स याद रखिए आप। और ये संगीत नाटक अकादमी के बारे में थोड़ा सा, संगीत नाटक अकादमी 1954 में आपको पता है बनी थी, इसका लोगो आपको पता होना चाहिए। ये विश्व सत्यजीत रॉय ने डिज़ाइन किया था और इसके पहले जो चेयरमैन थे तो वो किन्होंने होल्ड किया था, जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था। ओके, चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको, मार्च 2022 में कोलकाता में आयोजित 19वीं सीनियर और 14वीं junior national para power lifting championship में उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने कितने पदक जीते हैं? आपके ऑप्शंस हैं चार, पाँच, छः या फिर सात, और इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच। ओके, एक्सप्लेन कर देता हूँ थोड़ा सा मैं इसको। National para power lifting championship में उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने जीते पाँच पदक, आप देख सकते हो। मार्च 2022 में कोलकाता में आयोजित दसवीं सीनियर और चौदहवीं junior national para power lifting championship में उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने दो स्वर्ण, दो रजत और एक कांस्य सहित कुल पाँच पदक जीत लिए। चौबीस राज्यों के 150 से अधिक एथलीटों ने राष्ट्रीय खेलों में भाग लिया, जो भारतीय पैरालंपिक समिति के अधिकार के तहत आयोजित किए गए थे। ओके, सुमित कुमार ने सीनियर्स 1997 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। ओके, चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। 20 मार्च 2022 को विदेश मंत्री एस जयशंकर और किस देश के विदेश मंत्री अलेक्जेंडर सेलेनबर्ग ने दिल्ली के हैदराबाद हाउस में प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता की है? आपके ऑप्शंस हैं जर्मनी, ऑस्ट्रिया, फ्रांस और पोलैंड। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिया। आपको मैंने आपको पहले भी बताया कि आप प्लीज़ विदेश मंत्री का एटलीस्ट नाम आपको पता होनी चाहिए, तो उससे आपको ईजी हो जाता है। इस टाइप के क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस आप जरूर याद रखिए, क्वेश्चन मस्ट है। इस टाइप के क्वेश्चंस आज में, आज के टाइम पर बहुत ट्रेंडिंग में है कि एक विदेश मंत्री आ गए कहीं से, वो किस देश के विदेश मंत्री हैं, एक रक्षा मंत्री आ गए, वो किस देश के रक्षा मंत्री हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आजकल पूछे जा रहे हैं, आप उनको ध्यान रखिए। एस जयशंकर प्रसाद, अलेक्जेंडर सैलेनबर्ग ने प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता की, आप देख सकते हो ये हैं अलेक्जेंडर सैलेनबर्ग और ये हैं जयशंकर प्रसाद जी। 20 मार्च 2022 को विदेश मंत्री एस जयशंकर और ऑस्ट्रिया के विदेश मंत्री अलेक्जेंडर सैलेनबर्ग ने दिल्ली के हैदराबाद हाउस में प्रतिनिधिमंडल की स्तर की एक वार्ता की है, वार्ता की है।
इससे पहले 18 मार्च 2022 को भारत और ऑस्ट्रेलिया ने वर्चुअल रूप से विदेश कार्यालय परामर्श का छठा दौरा आयोजित किया था। इंडो पैसिफिक में विकास, आतंकवाद, भारत यूरोपीय संघ के संबंधों आदि सहित कई मुद्दों पर चर्चा की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस आईआईटी द्वारा एआई पावर एल्गोरिदम विकसित की गई है? आपके ऑप्शन हैं दिल्ली, मद्रास, बॉम्बे या फिर रुड़की। और इसका राइट आंसर हो जाएगा मद्रास। ओके, चलिए थोड़ा सा जानते हैं। आईआईटी मद्रास और नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी ने विकसित किया AI power algorithm. IIT Madras और अमेरिका स्थित नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने गहन शिक्षण एल्गोरिदम विकसित की है। वे स्मार्टफोन कैमरों का उपयोग करके शूट किए गए वीडियो में गहनता, प्रत्यक्षण और थ्री प्रभाव को काफ़ी बढ़ा सकते हैं। शोध को Proceedings of International Conference on Computer Vision 2021 में प्रकाशित किया गया है। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एल्गोरिदम्स विकसित करना, वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 20 मार्च 2022 को किस राज्य ने पखाल दिवस मनाया है? आपके ऑप्शन हैं कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा या फिर तेलंगाना। और इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। आई थिंक आप बोर नहीं हो रहे होंगे। मैंने अब क्वेश्चंस भी ऐड करने शुरू कर दिए हैं। अभी मैं कुछ और चेंजेस भी करने वाला हूँ, तो आप सब लोग प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखिए। पखाल दिवस 20 मार्च 2022 को उड़ीसा में मनाया गया है। उड़ीसा ने 20 मार्च 2022 को पखाल दिवस मनाया, जो युगों से राज्य के मुख्य भोजन की लोकप्रियता को दर्शाता है। ओके, याद रखिए आप, दिवस कहाँ मनाया गया, कौन सा त्यौहार कहाँ पर मनाया गया, काफ़ी पूछते हैं एग्जाम में। इस पहल की शुरुआत 2015 में उड़ीसा के लोगों ने दुनिया भर में अपने पारंपरिक भोजन का जश्न मनाने के लिए की थी। ओके, बहुत अच्छी बात है। भारत के व्यंजन लाजवाब हैं, उनका उत्सव मनाया जाना चाहिए और एक का नहीं, सब व्यंजनों का उत्सव मनाया जाना चाहिए। पखाल चावल का पानी एक भारतीय व्यंजन के लिए उड़िया शब्द है, जिसे पके हुए चावल होते हैं, जिन्हें पानी में हल्का किण्वित किया जाता है, मतलब फर्मेंटेशन की की जाती है। पखाल व्यंजन की उत्पत्ति भगवान जगन्नाथ मंदिर से हुई थी, तो इसलिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा कि जगन्नाथ मंदिर, जगन्नाथ प्रभु या फिर जगन्नाथ उत्सव का उड़ीसा राज्य में एक अलग ही महत्व है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना। 20 मार्च 2022 को किस शहर में कला, शिल्प और संस्कृति के 10 दिवसीय उत्सव ताज महोत्सव का उद्घाटन किया गया? आपके ऑप्शन हैं दिल्ली, आगरा, वाराणसी या फिर मथुरा। और इसका राइट आंसर हो जाएगा आगरा। ये मैं न्यूज़ आपको पहले भी बता चुका हूँ, बट चूँकि अभी आयोजित किया जाएगा किया गया है तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। 20 मार्च 2022 से आगरा में शुरू हुआ ताज महोत्सव। कला, शिल्प और संस्कृति के 10 दिवसीय उत्सव ताज महोत्सव का उद्घाटन 20 मार्च 2022 को आगरा के शिल्पग्राम में किया गया। आपको शिल्पग्राम तो पता ही होगा आगरा का, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फेमस है।
यह 29 मार्च 2022 तक चलेगा उत्सव। सांस्कृतिक उत्सव की विषय वस्तु आज़ादी के अमृत महोत्सव के संग ताज महोत्सव के रंग है। थीम जरूर याद रखिए आप। त्योहार में कश्मीर, वाराणसी, पश्चिम बंगाल, फरीदाबाद, पंजाब, छत्तीसगढ़ और कई अन्य राज्यों के कल्पकारों द्वारा प्रदर्शित की गई कृतियाँ लगाई गई हैं। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, स्पेशली यूपी के एग्जाम्स जो हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत और किस देश ने 19 मार्च 2022 को सतत आर्थिक विकास प्राप्त करने की दिशा में सहयोग के लिए स्वच्छ ऊर्जा साझेदारी शुरू की है? क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप। आपके ऑप्शन हैं जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूके या फिर मलेशिया, और इसका राइट आंसर हो जाएगा जापान। ओके, एक्सप्लेनेशन इसकी कर देते हैं। भारत और जापान ने शुरू की स्वच्छ ऊर्जा साझेदारी। भारत और जापान ने नाइनटीन्थ ऑफ मार्च 22 को स्वच्छ ऊर्जा साझेदारी की शुरुआत की है। आप देख सकते हो ये दोनों प्राइम मिनिस्टर और जापान के प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने विजिट भी की थी इंडिया में। इसे सतत आर्थिक विकास प्राप्त करने, जलवायु परिवर्तन पर चर्चा करने और ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने की दिशा में सहयोग के रूप में शुरू किया गया है। यह पहल नई दिल्ली में हो रहे चौदहवें भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन के अवसर पर शुरू की गई है। आप ये याद रखिए कि ये कौन सा शिखर सम्मेलन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये विजिट बहुत इंपॉर्टेंट है because एक देश के हमारे वो भी इतना इंपॉर्टेंट देश जो हमारे लिए एक बहुत अच्छा पार्टनर रहा है हमारा, तो उसके प्राइम मिनिस्टर ने विजिट किया, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक और न्यूज़ है इसी से रिलेटेड, मैं यहाँ पे ऐड करना भूल गया हूँ, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जापान ने कुल मिलाकर कितने रुपए का खर्च या फिर कितना यहाँ पर निवेश करने की घोषणा की है, तो आपको पता होना चाहिए कि 3.5 लाख करोड़ रुपीस कोई घोषणा की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य की विधानसभा पूरी तरह से पेपरलेस बनने के लिए राज्य ई विधान एप्लीकेशन कार्यक्रम को लागू करने वाली भारत की पहली विधानसभा बन गई है? आपके ऑप्शंस नागालैंड, त्रिपुरा, केरल या फिर तेलंगाना। इसका राइट आंसर हो जाएगा नागालैंड। ओके, एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। नेशनल ई विधान एप्लीकेशंस कार्यक्रम को लागू करने वाला पहला राज्य नागालैंड बन गया है। नागालैंड ने पूरी तरह पेपरलेस बनने के लिए राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन कार्यक्रम को लागू करने वाली पूरी देश में पहली राज्य विधानसभा बनकर इतिहास रच दिया है। ऑल्दो बिहार ने भी अपना नेशनल ई विधान पोर्टल लॉन्च किया है, बट वो कम्प्लीटली पेपरलेस नहीं है। और अदरवाइज अगर आपसे पेपर में ये आ जाए कि किस राज्य ने सबसे पहले नेशनल ई विधान पोर्टल लॉन्च किया था, तो वो बिहार है। आप ये याद रखिए, ठीक है, क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अगर सिर्फ ये पूछे पोर्टल किसने लॉन्च किया है तो वो बिहार है, लेकिन अगर पूरी तरह से पेपरलेस की बात करी जाए तो वो नागालैंड है।
ठीक है, अब सदस्य सदन की कार्यवाही में भाग लेने के लिए इलेक्ट्रिक उपकरणों का उपयोग कर सकते हैं। नेशनल ई विधान एप्लीकेशन एक यूनिकोड अनुरूप सॉफ्टवेयर है जिसमें विभिन्न दस्तावेजों जैसे प्रश्नों की सूची आदि तक आसान पहुँच का प्रावधान है। आपको पता होगा कि संसद ने भी रिसेंटली ऐप लॉन्च की थी, माई डिजिटल ऐप। ठीक है, तो उसी के सेम जैसी एक ऐप लॉन्च की गई है नागालैंड द्वारा, नागालैंड विधानसभा द्वारा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है because paperless होना चाहिए। जितना हम पेपर बचाएँगे उतना हमारे पर्यावरण बचेगा, और जितना पर्यावरण बचेगा उतना हम बचेंगे। और फाइनली हमें बचाना अपने आप को ही है। हमें ना तो पर्यावरण की चिंता है, ना हमें किसी और चीज़ की चिंता है कि हम जानवरों को अपने सुरक्षित करें ताकि बायोडाइवर्सिटी बची रहे। हमें अपनी चिंता है, ह्यूमंस बचें। तो ह्यूमंस को अगर बचाना है तो आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आपको एनवायरनमेंट बचाना होगा, तभी अल्टीमेटली ह्यूमंस बचेंगे। ओके, तो ह्यूमंस को अगर बचाना है तो पर्यावरण को बचाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे मार्च 2022 में मणिपुर के मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है? आपके ऑप्शन है एन बीरेन सिंह, किरण रिजिजू, कॉनरेड सांगमा या फिर सर्बानंद सोनोवाल। तो ऑब्वियसली इसका आंसर एन बीरेन सिंह है। आप देख सकते हो एन बीरेन सिंह को दूसरे कार्यकाल के लिए मणिपुर के सीएम के रूप में नामित किया गया है। ठीक है, दूसरे कार्यकाल के लिए चुने गए हैं। 2017 से राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत हैं। वह मणिपुर में भाजपा के पहले मुख्यमंत्री हैं। देश हेतु उन्हें असाधारण कार्य के लिए 2018 में चैंपियंस ऑफ चेंज से सम्मानित किया गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने दोहा कतर में आयोजित 19वीं एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2022 जीत ली है? आपके ऑप्शंस पंकज आडवाणी, गीता सेठी, सुभाष अग्रवाल, माइकल फरेरा। इसका राइट आंसर हो जाएगा पंकज आडवाणी। पंकज आडवाणी के बारे में आपको पता भी होगा, ठीक है, ये काफ़ी अवार्ड जीतते रहते हैं। आप देख सकते हो ये हैं पंकज आडवाणी ने आठवीं बार एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप को जीत लिया है। ठीक है, इन्होंने हम वतन ध्रुव सीतवाला को 6-2 से हराकर कतर के दोहा में 19वीं एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2022 का खिताब, आठवां खिताब अपने नाम कर लिया है। यह आडवाणी का 24वां अंतर्राष्ट्रीय खिताब और आठवां एशियाई ताज है। इससे पहले आडवाणी ने म्यांमार के पाकसा को हराकर फाइनल में जगह बनाई थी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन, 21 मार्च 2022 को कौन सा संस्थान वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड के पांचवें संस्करण का आयोजन कर रहा है? आपके ऑप्शन है नीति आयोग, आईएमएफ, यूएन या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ऑब्वियस सी बात है नीति आयोग हो जाएगा। ठीक है, वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया तो मोस्ट प्रोबेबली आईएमएफ या फिर यूएन तो नहीं करेंगे। इसका राइट आंसर है नीति आयोग। नीति आयोग का महिला उद्यमिता मंच 21 मार्च 2022 को वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड के पांचवें संस्करण का आयोजन करेगा।
20 March को किया गया। यह पुरस्कार सशक्त और समस्त भारत के समर्थ भारत के प्रति उनके योगदान के समर्पण में पिछहत्तर महिलाओं को प्रदान किए जाएँगे। आपको 75 नंबर बहुत याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है 75 नंबर, इसको आप जरूर मस्ट रखिए। जहाँ पे भी आपको 75 नंबर दिखे तो आपको एटलीस्ट इतना तो सोच लेना चाहिए कि ये हो सकता है आंसर। ओके, पुरस्कार पाने वालों में पौंडीचेरी की पूर्व उपराज्यपाल किरण बेदी, एसबीआई की पूर्व अध्यक्ष अरुंधति भट्टाचार्य और अन्य नाम भी शामिल हैं। ओके, एक लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट में बताइए, ठीक है, बेटर होगा कि आप मुझे कमेंट में इस सेक्शन इस क्वेश्चन का आंसर बताएँ। किस राज्य सरकार की कैबिनेट ने 2022-23 के लिए आबकारी नीति को मंजूरी दी है, ये आपको मुझे बताना है। मैंने इसके ऑप्शंस भी नहीं लिखे हैं, आप मुझे ऐसे ही बताइए, अगर आपको पता है तो बता दीजिए, नहीं तो मैं कल आपको इसका आंसर बता दूंगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thanks. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप उसको भी मुझे बता सकते हो कि वीडियो इसी टाइप से बनाई जानी चाहिए या फिर कुछ चेंजेस किए जाने चाहिए। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए once again thanks, very very thanks. Video अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ उसको लाइक और कर दीजिए। Thank you.